शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN news को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। यवतमाल जिले के दिग्रस तहसील में कोरोना का संक्रमण धीरे धीरे अपने पैर पसार रहा है। बुधवार को कोरोना संक्रमित मरीजों की कुल संख्या सात हो चुकी है। वहीं अब एहतियात के चलते स्थानीय प्रशासन द्वारा शहर के कुछ इलाकों और गांवों को सील किया गया। वहीं तहसील के नागरिकों को सावधानी बरतने की अपील की जा रही है। कल तक कोरोना की चपेट से कोसों दूर नजर आ रहे दिग्रस तहसील और परिसर में अब धीरे धीरे इसका फैलाव बढ़ने लगा है। बीते कुछ दिनों पहले दारवा शहर से दिग्रस शहर के एक निजी अस्पताल में उपचार के लिए दाखिल हुई उम्रदराज महिला कोरोना पॉजिटिव पाई गई थी, जिसके बाद अस्पताल में उस वक्त मौजूद कंपाउंडर्स और वार्ड बॉय और अन्य कर्मचारियों सहित छब्बीस लोगों के स्वैब के नमूने टेस्ट किए गए थे, जिसमें से चार लोगों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई थी। इसके बाद उपरोक्त मृतक महिला के संपर्क में आए रिश्तेदार तथा अन्य कुल एक सौ सात सहित दारवा से दिग्रस लाए गए बासठ संदिग्ध मरीज शामिल है, जिन्हें दिग्रस शहर से सटे पास के ईसापुर गांव में स्थित कोविड सेंटर में रखा गया था। ऐसे में बुधवार को तीन और नए मामले उजागर होने से शहर और परिसर में कुल कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या सात हो चुकी है, जिसमें देवनगर से सटे गोंडपुरा में एक, बाजीराव नगर में एक, चांद नगर में एक और ग्राम लायगवान में एक, मांडवा में एक और ग्राम लाखराय जी में एक मरीज शामिल है। कोरोना संक्रमण के बढ़ते फैलाव के संबंध में ईसापुर स्थित कोविड केयर सेंटर के मैनेजर और स्थानीय ग्रामीण अस्पताल के वैद्यकीय अधिकारी डॉक्टर अभय गोविंदवार ने INBCN से जानकारी साझा की।
<clears throat> जो चार लोग पॉजिटिव आए थे, जो खासगी हॉस्पिटल के कंपाउंडर थे, उनके कांटेक्ट में हमने अभी फ़िलहाल में सिक्सटी सिक्स लोगों को हमने फ़िलहाल में क्वारंटाइन किया हुआ है। अभी उनके स्वैब भी भेजा है, अभी उनके स्वैब का रिपोर्ट जो है वो पेंडिंग है सिक्सटी सिक्स लोगों का अभी। और और दूसरी न्यूज़ हमको आई ऐसा, जो जी एम सी यवतमाल में एक पेशेंट गया था, वो लाख राय जी का, वो भी पॉजिटिव आया हुआ है। तो उसके बारे में अभी थोड़ा प्रशासन के जो जो ये है होम क्वारंटाइन करना लोगों का, वो ट्रेस करना चालू है और कोविड सेंटर में भर्ती करना चालू है। लेकिन उसका अभी तक जो आंकड़ा है वो अभी तक आपको बोल नहीं सकता मैं, यानी कि आने का है, वो प्रोसेस जारी है।
कोरोना के संक्रमण में फैलाव को रोकने के लिए स्थानीय प्रशासन ने गोंडपुरा, चांदनगर सहित संबंधित ग्राम और देहातों के प्रभावित इलाकों को सील कर दिया है। इस काम को अंजाम देने के लिए नगरपालिका कर्मचारी, स्थानीय पुलिस सहित होमगार्ड आदि संबंधित इलाके में तैनात है। ऐसे में INBCN ने चांदनगर परिसर का जायजा लिया, तब वहां के नागरिक सकते में नजर आए और उन्होंने अपनी समस्या के बारे में बताते हुए प्रशासन से अत्यावश्यक चीजों की आपूर्ति के लिए गुहार लगाई।
अभी हाल ही में हमारे परिसर में दो कोरोना पॉजिटिव व्यक्ति मिले हैं, जिसके कारण प्रशासन ने हमारे एरिया को सील किया हुआ है और हमारे यहाँ के स्थानिक नागरिक बड़ी जवाबदारी से प्रशासन का सहयोग दे रहे हैं। लेकिन फिर भी यहाँ पर मजदूर तबका होने के कारण उनकी जीवनावश्यक वस्तुओं को जो ज़रूरतें हैं वो प्रशासन पूरी करने में सहयोग देगा, ऐसी हम अपेक्षा रखते हैं।
शहर में सील किए गए इलाकों के निवासी सीलबंद की इस प्रक्रिया को प्रतिसाद दे रहे हैं, जो कि काबिले तारीफ है। ऐसे में प्रशासन की निगरानी और लोगों के सहयोग और सतर्कता से जल्द से जल्द इलाके सील होने और कोरोना संक्रमण की इस मुसीबत से छुटकारा मिलेगा, ऐसी उम्मीद नजर आ रही है। दिग्रस से INBCN news के लिए जुबेर खान की रिपोर्ट।